नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में इनका आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि कुछ वीडियो से मैं आपको बता रहा हूं कि कुंडली देखते वक्त क्या-क्या चीजें देखनी चाहिए, कौन-कौन से पॉइंट्स हैं जो देखने चाहिए, जिन पॉइंट्स को देखने से आपकी प्रेडिक्शन बहुत आसान हो जाती है। उसके अलावा मैं आपको बता रहा हूं कि कौन से प्रश्न, किस तरह के प्रश्न जातक आपसे पूछ सकता है और उन प्रश्नों के जवाब आपने कैसे देने हैं, वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैंने आपको पीछे बताए हैं कि चंद्रमा के गोचर से या अष्टक वर्ग के हिसाब से कैसे उन चीजों के जवाब आपको देने। तो कुछ सूत्र भी आपको बताए हैं, बड़े इंपॉर्टेंट सूत्र हैं। धन कब मिलेगा, किसी भाव के रिजल्ट कब एक्टिव होंगे बिना दशा के, वो भी मैंने आपको बताया कि अगर कोई भाव है आपका पांचवा भाव, पांचवें भाव की दशा नहीं चल रही है तो उसके रिजल्ट क्या आपको मिल सकते हैं? बिल्कुल मिल सकते हैं। यदि पांचवें भाव का स्वामी जिस राशि में है उस राशि का स्वामी नोट कर लीजिए, और पांचवें भाव का स्वामी जिस नवांश में है उसका स्वामी नोट कर लीजिए। जब दोनों एक साथ मिलेंगे गोचर में तो पांचवा भाव एक्टिव। ये आपको ध्यान रखना बहुत आवश्यक। दूसरी चीज गोचर की एक बहुत इंपॉर्टेंट होती है। गोचर हालांकि आपसे मैं कितनी बार बताया, मैंने पीछे ही बताया आपको कि 80% वेटेज तो जन्म कुंडली की है, दशा की। गोचर का वेटेज केवल 20%। गोचर एक कोरियर का काम करता है जो आपके पास लिफाफा लेकर आता है, दशा के जो रिजल्ट है उनको पहुंचाता है। लेकिन फिर भी गोचर को देख लेना अच्छा रहता है और गोचर से कुछ चीजों की परिणाम अच्छे मिल जाते हैं। जैसे जो ग्रह आज की डेट में गोचर कर रहे हैं, मंगल है, शनि है, सूर्य है, राहु है, केतु है, ये तो कम से कम पाप ग्रह हैं, पांच ग्रह। ये पाप ग्रह आप अपनी जन्म कुंडली ले लीजिए और साथ में गोचर कुंडली ले लीजिए। गोचर कुंडली भी जन्म कुंडली के लगन के हिसाब से बनी, तो गोचर कुंडली ले लीजिए। गोचर कुंडली में जो जो पाप ग्रह बैठे हैं वो जहां जहां जिस भाव में है उस भाव पे लगा दीजिए डी वन चार्ट। तो अगर आप देखेंगे कि जो जन्मकालीन गुरु जहां बैठा है उसके ऊपर से आज की डेट में गोचर में शनि गोचर कर रहा है, तो वो गुरु के भावों की हानि करेगा, गुरु के कारकत्वों की हानि करेगा। गुरु जिन भाव का स्वामी है उन भावों की कारकत्वों की हानि भी होगी। अब आपके पास कोई आता है, कहता साहब मैं धन निवेश करना चाहता हूँ, तो आपने देखा गुरु उसका चौथे भाव में बैठा हुआ है और उस चौथे भाव पे गोचर में आज की डेट में शनि चल रहा है, तो उससे भैया बोले रुक जा भैया, अब ये मत कर, क्योंकि अभी इसके ऊपर पाप ग्रह का गोचर चल रहा है, उसको हटने दे, उसके बाद इन्वेस्ट। या मंगल चल रहा है तो उसको बोल दिया अभी रुक जा थोड़े दिन, मंगल हट जाएगा तब गोचर कर, तब उसके अंदर धन का निवेश कर ले। तो ये चीज भी बहुत ध्यान देने वाली हो। एक चीज हम लोग बहुत इस्तेमाल करते हैं कि हम ये कहते हैं कि कुंडली देखते वक्त हमेशा भाव का बल जरूर देख लेना चाहिए। भाव का बल कैसे देखें कि भाव में भाव का स्वामी भाव को देख रहा हो, भाव में कोई उच्च का ग्रह बैठा हो, भाव शुभ कतरी में हो, या भाव का स्वामी भाव में ही बैठा हो, तो भाव मजबूत हो जाए। ये एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट रहे। अच्छा, भाव में भी बड़ा एक इंपॉर्टेंट है कि त्रिकोण में, त्रिकोण सबसे अच्छे भाव होते हैं, केंद्र लाभ सबसे बढ़िया भाव त्रिकोण, फिर उससे ज्यादा कम इंपॉर्टेंस केंद्र की, फिर कम इंपॉर्टेंस लाभ की, फिर तीसरे की, फिर छठे की, फिर दूसरे की, फिर बारहवें की, फिर आठ। इस तरीके से आप इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में लगा सकते हैं। कुछ सूत्र भी बताता हूं कि पंचम में अगर केतु हो तो प्रेम पंचम भाव प्रेम का भाव है, केतु हमेशा छुप के करता है। तो पंचम में अगर केतु है तो ऐसा इंसान छुप कर प्रेम करता है बिना किसी को बताए। आठवें भाव में केतु है तो ज्ञान प्राप्त कर, बहुत ज्ञान प्राप्त कर। शुभ ग्रह के घर में राहु, शुभ ग्रह कौन कौन से हैं? बृहस्पति है, चंद्रमा है, बुध है, शुक्र है। बृहस्पति और शुक्र तो निर्विवाद निर्विवाद रूप से शुभ है, लेकिन चंद्रमा और बुध कंडीशनल शुभ होते हैं। चंद्रमा पक्ष बली हो तो शुभ, बुध अगर अकेला हो तो शुभ। तो इनके घर में अगर राहु बैठा है, इनकी राशियों पे अगर राहु बैठा हुआ तो राहु सज्जन रहता है, तो सज्जन की तरह व्यवहार करता है। और अशुभ ग्रहों के घर में राहु बैठा है, पाप ग्रहों के घर में राहु बैठा है, सूर्य शनि मंगल के घर में राहु बैठा है या केतु बैठा है, तो वो दुर्जन की तरह व्यवहार करता है। ये बात हमको ध्यान में रखनी चाहिए। अच्छा, एक चीज और है कि अगर गोचर में ग्रह अपनी राशि में है, शनि का गोचर आपने देखा और शनि जो है वो अपनी राशि में गोचर कर रहा है आपके लगन से। डी वन चार्ट मैंने आपको बताया, जब ये गोचर की बात हम लोग कर रहे हैं तो जो आपका डी वन चार्ट है जिस लगन का, उसी लगन की गोचर कुंडली बनाइए और फिर आप देखिए, हो सकता है कि शनि का गोचर चंद्रमा से अच्छा ना हो, क्योंकि मैंने पीछे जो गोचर आपको बताया है वो जन्मकालीन चंद्रमा से बताया है और जन्मकालीन चंद्रमा से शनि का गोचर सिर्फ तीसरे छठे ग्यारहवें भाव में अच्छा हो। अब आपने देखा कि साहब शनि का गोचर तो अच्छा है नहीं इनका, कि चंद्रमा से तीसरे छठे ग्यारहवें भाव में तो है नहीं, जो जन्मकालीन चंद्रमा जहां बैठा हुआ है उससे तीसरे छठे ग्यारहवें भाव में तो गोचर है नहीं इसका, तो इसका मतलब शनि का गोचर गड़बड़ है। तो शनि का गोचर, शनि जो होता है वो टाइमिंग का कारक होता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि शनि के रिजल्ट अच्छे नहीं मिलेंगे। लेकिन ये भी देख लेना जरूरी है, क्योंकि जितना इंपॉर्टेंस चंद्र से गोचर देखने की है उतनी इंपॉर्टेंट लगन से गोचर देख। तो ये भी देख लीजिए कि अगर लगन से गोचर देखें शनि का, तो क्या शनि अपनी ही राशि में गोचर कर रहा है, अपनी उच्च राशि में गोचर कर रहा है? अगर वो अपनी स्वयं राशि में या उच्च राशि में गोचर कर रहा है तो उस भाव की वृद्धि करेगा, फिर उस भाव की हानि। ये बात आपको ध्यान, बहुत इंपॉर्टेंट बात। तो जितनी गोच, जितनी प्रधानता चंद्र से गोचर देखने की है, उतनी प्रधानता लगन से गोचर देखने की भी है। तो चंद्र से गोचर देखते वक्त अगर आपको गोचर अच्छा नहीं मिलता है तो लगन से गोचर भी चेक कर लीजिए, क्या ग्रह अपनी ही राशि में गोचर कर रहा है या अपनी उच्च राशि में गोचर कर रहा है। अगर ऐसा है तो वो उस भाव के फल अच्छे देता है। दूसरी चीज, ग्रहों का गोचर तो हमेशा देखना चाहिए। ये पीछे ही मैंने आपको बताया है कि जन्म के समय कौन से ग्रह आपके थे, कहाँ थे और उनके ऊपर आज की डेट में कौन से ग्रह चल रहे हैं, उससे प्रभावित करते हैं। ये जन्म के समय से शुभ ग्रहों के ऊपर से पाप ग्रह गोचर कर रहे हैं। जन्म के समय आपका मान लिया चौथे भाव में कोई शुभ ग्रह था, गुरु था, शुक्र था, उसके ऊपर पाप ग्रह गोचर कर रहा है, मंगल गोचर कर रहा है, शनि गोचर कर रहा है, सूर्य गोचर कर रहा है, तो उस भाव की हानि, उस ग्रह के कारकत्वों की भी हानि होती है और जिन भावों का वो स्वामी है उसकी भी। एक बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र बताता हूँ। कई बार देखा होगा आपने कि आप जाते हैं ज्योतिष के पास और वो आपसे बोलते हैं कि भाई आपके मामा जी की तबीयत ठीक नहीं चल रही है आजकल, तो आप बड़े हैरान हो जाते हैं सुन कि ये कैसे हुआ, इन्हें कैसे मालूम कि हमारे मामा जी की तबीयत ठीक नहीं है या मौसी की तबीयत ठीक। तो उसके लिए सूत्र है। सूत्र ज्योतिष में हर चीज है अवेलेबल, आपको केवल एक उसका सा देखना। भाई छठा भाव क्या होता है? छठे भाव से मामा को देख, मैटरनल साइड का भाव होता है छठा भाव, मामा को देखते हैं। यदि छठा भाव एक्टिव हुआ तो मामा वाला या ननिहाल वाला पक्ष आपका एक्टिव हो गया। और गोचर में भी छठा भाव का स्वामी आपका पीड़ित है तो हम कह सकते हैं कि मामा को प्रॉब्लम हो सकती है। छठा भाव मामा का भाव होता है, और दशा में आपका छठा भाव एक्टिव है तो छठे भाव के रिजल्ट आपको मिलेंगे। आपके साथ आपके आप ऋण ले सकते हैं, आपके साथ कोर्ट केस हो सकता है, आपके शत्रु बढ़ सकते हैं, आपको कोई रोग हो सकता है। छठे भाव के जो भी रिजल्ट है वो मिलने शुरू हो जाएंगे छठा भाव अगर दशा में एक्टिव है तो। लेकिन अगर छठा भाव का स्वामी पीड़ित है गोचर में, तो आप ये भी कह सकते हैं कि भाई मामा की तबीयत खराब होगी, मामा को प्रॉब्लम, तो ये भी आपको ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट। इसके अलावा कुंडली में दो या दो से अधिक ग्रहों की युति है तो उसको भी बड़ा ध्यान से आपको देखना है। मान लिया, ये जरूर चेक कीजिए कि लाभेश है यानी ग्यारहवें भाव का स्वामी, जिस भी भावेश के साथ बैठेगा, जिस भी भाव के स्वामी के साथ बैठेगा, उस भाव की वृद्धि करेगा, क्योंकि तो वृद्धि का भाव है लाभ भाव। तो पंचमेश के साथ बैठेगा तो विद्या की वृद्धि करेगा, संतान की वृद्धि करेगा। व्ययेश के साथ बैठेगा तो हानि करेगा। छठे भाव के स्वामी के साथ बैठेगा तो रोग बढ़ाएगा। तो ये जरूर ध्यान देना चाहिए आपने कि उस भाव से जो भी कारक कारकत्व आप देखते हैं, अगर उस भाव के स्वामी के साथ लाभ भाव का स्वामी बैठे तो उस भाव के कारकत्व बढ़ जाएगा। रोग देखते हैं तो रोग बढ़ जाएगा, सुख देखते हैं तो सुख बढ़ जाएगा, विद्या देखते हैं तो विद्या बढ़ जाएगी, संतान देखते हैं तो संतान में पॉजिटिविटी आएगी। तो इस तरीके से आपको कुंडली में देखना है जब दो या दो से अधिक ग्रहों की युति हो। इसी प्रकार व्यय भाव का स्वामी भी देखिए, छठे आठवें बारहवें भाव का स्वामी जरूर, क्योंकि वो उनके कारकत्वों में नुकसान करते हैं। अगर व्यय भाव का स्वामी जिस भाव के साथ बैठा है तो उसकी हानि करेगा। आपके व्यय भाव का बारहवें भाव का स्वामी जिस भी भाव के के स्वामी के साथ बैठा है उस भाव की हानि करेगा। अगर वो छठे भाव के स्वामी के साथ बैठा है तो छठे भाव की हानि करेगा। चौथे भाव के स्वामी के साथ बैठा है तो चौथे भाव की हानि करेगा, यानी माता को स्वास्थ्य में प्रॉब्लम दे सकता है, सुख की हानि कर सकता है, आपका आपका देश छुड़वा सकता है, आपका घर छुड़वा सकता है, ये सब चीजें वो कर सकता है। तो आपको ये भी देखना जरूरी है कि युति जो है वो किस किस ग्रह में, क्या युति आपके आठवें भाव के स्वामी के साथ तो नहीं, आपके किसी ग्रह की। अब आठवें भाव का स्वामी जिस ग्रह के साथ बैठेगा उस ग्रह के कारकत्वों में तो बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, क्योंकि आठवां भाव तो होता ही मृत्यु कारक, कष्ट, कलह और पीड़ा का भाव। तो ये देखना भी बहुत आवश्यक है कि जब दो ग्रहों की युति हो तो दोनों ग्रह किस किस भाव के स्वामी हैं, इन पे नजर जरूर डालें। उनसे देखने के बाद आप कुछ आइडिया लगा सकते हैं, क्योंकि ग्रहों की युति में मेन चीज यही है कि आप एक तो ये देखें कि ये दोनों किस किस भाव के स्वामी हैं इस कुंडली में, जो कुंडली आप देख रहे हैं। फिर ये देखें कि काल पुरुषी कुंडली में ये दोनों किन किन भाव के स्वामी हैं, वो नोट कर लीजिए। क्योंकि काल पुरुषी कुंडली में तो कोई ना कोई भाव उनको अलॉट है। अब जैसे शनि काल पुरुषी कुंडली में दसवें और ग्यारहवें भाव का स्वामी होता है, बृहस्पति काल पुरुषी कुंडली में नौवें और बारहवें भाव का स्वामी होता है। तो ये भी आप चेक कीजिए। युति में केवल यही मत देखिए कि इस कुंडली में ये पांचमेश है और अष्टमेश है, आप ये भी देखिए कि जो कुंडली है आपकी, जो काल पुरुषी कुंडली है, उसमें किस भाव के स्वामी, उनको भी चेक कर लीजिए। और उसके बाद मिक्स करके आप रिजल्ट जब बोलेंगे तो आपका रिजल्ट बहुत अच्छा। तो आशा करता हूं आपको ये समझ में आया होगा। समझ में आया तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसके अलावा सूचना है कि हम लोग नवंबर के महीने से एडवांस astrology का बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं। आप लोगों में जो भी इंटरेस्टेड हो वो दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री।